मुसलमान आपको भाजपा में किसी भी पद पे नहीं मिलेगा। मोदी जी के लिए मैं राहुल जी की तरफ से कहना चाहता हूँ कि तू थोड़ा सब्र तो ले, इम्तिहान जारी है कि एक दिन वो भी आएगा, कि एक दिन वो भी आएगा कि तब वक्त खुद कहेगा कि राहुल चल तेरी बारी है, कि गुजरात के चक्कर में इनके हाथों से दिल्ली जा रहा है। किस बात पे आप सवाल करना चाहते हैं?
क्या कहना चाहेंगे?
क्या कहना चाहेंगे?
केजरीवाल कैसे नेता लग रहे हैं आपको?
गुजरात लेते गुजरात लेते लेते केजरीवाल से दिल्ली जा रही है, ये ध्यान रखिएगा आप।
दिल्ली क्यों जा रही है?
दिल्ली जा रही है।
हाँ।
दिल्ली में जो आज एक चीज़ बताइए कि परसीमन लेके आती है भारतीय जनता पार्टी और नागपुर से वो ड्राफ्ट चलता है, ठीक है। दलित, माइनॉरिटी, अल्पसंख्यक सबको रगड़ते हुए, सबको क्या कहते हैं एक डंडे से हाँकते हुए भाजपा परसीमन पे दो सौ बहत्तर वार्डों से ढाई सौ वार्ड कर देती है, ठीक है, 250 वार्ड कर देती है। उस पर केजरीवाल चुप्पी तोड़े हुए हैं। गुजरात में जय श्री राम का नारा लगाते हैं, वो शुरू से लगाते हैं, वो शुरू से कहते हैं हम कट्टर भाजपा ही हैं, हम कट्टर संघी वाले हैं। वो वीडियो शायद आप लोगों ने ना देखी हो।
पर दलित
एक बार क्या कहते हैं, मैं तो खुद कहता हूँ ना, जहाँ जहाँ aamadmiparty की सरकार है वहाँ सर्वे करा लीजिए, और सर्वे कराने के बाद में आप सर्वे में ये देखेंगे कि जहाँ जहाँ aamadmiparty और केजरीवाल की सरकार है वहाँ दलित और माइनॉरिटी, दबी कुचली जो पीड़ित जनता है वो खुद ब खुद पीड़ित है। कि राज्यसभा क्यों नहीं भेजेंगे? वो कहीं नहीं भेज रहे। आप सोचिए, जैसे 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 भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पार्टी से मुसलमान को बाइकआउट किया है, मुसलमान आपको भाजपा में किसी भी पद पे नहीं मिलेगा, किसी भी पद पे नहीं है। और वही आज arvindkejriwal जी कर रहे हैं कि देखिए दिल्ली, मेरी बात सुनिए कि वो फ्री की रेवड़ी कब तक बांटेंगे, और फ्री की रेवड़ी दोनों ने काम किया है।
पर केजरीवाल को
इस दिल्ली क्षेत्र में फ्री की रेवड़ी बांटने का काम कभी भारतीय जनता पार्टी और amitshah और क्या कहते हैं मोदी जी केजरीवाल जी का विरोध करते हैं रेवड़ी पे, और उसी रेवड़ी को ले जाके गुजरात में बांट देते हैं कि साल में दो सिलेंडर देंगे फ्री। एक जैसे हैं दोनों, एक ही थाली के चट्टी बट्टे हैं। सोचने वाली बात है कि निकले कहाँ से हैं। आप ये देखिए दोनों किस संगठन के हैं, दोनों एक ही संगठन से निकले हैं, मुस्लिम मुद्दों से बसते हैं। मैं ये कह रहा हूँ ना कि परसीमन लेके आए, परसीमन का क्लियर भी हो गया। परसीमन पर जो दिल्ली में, एक मिनट पत्रकार महोदय, परसीमन जो दिल्ली में लेके आए थे दलित माइनॉरिटी को कुचलने के लिए भारतीय जनता पार्टी, उस परसीमन पे कोर्ट का डिस्कशन हो गया, चुनाव आयोग का डिस्कशन हो गया।
नहीं बिल्कुल इस बात में बिल्कुल।
कल क्या कहते हैं, कल केजरीवाल जी उस परसीमन पे बोलते हैं, मतलब डिस्कशन पूरा होने के बाद में, रिजल्ट आने के बाद में जो उन्होंने खाना पूर्ति करी थी भारतीय जनता पार्टी ने, उसको क्लियर करने के बाद में चुनाव आयोग ने जब क्लियर करा तो उसके बाद में केजरीवाल जी बोलते हैं, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोलते हैं कि नहीं ये ऐसे लेके आए हैं, परसीमन लेके आए हैं, दलित को, मुस्लिम को, अल्पसंख्यक को दबाया जा रहा है।
और आप सवाल करना है कि जनसंख्या नियंत्रण की जाए।
मैं ये क्या कह रहा हूँ पत्रकार महोदय, आपके सवालों का एक एक जवाब दूंगा, पर ये बताइए, मैंने केजरीवाल जी से एक सवाल किया है कि आप के हम कोर्ट जाएँगे। वो कहने लगे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उस वाइट में कह रहे हैं वो कि हम परसीमन पे अगर सही निर्णय नहीं हुआ तो हम कोर्ट जाएँगे। मैंने कोर्ट जाने की बात दूर की है, जहां जहां आपकी सरकार है वहां सर्वे करा लीजिए, और जहां आपकी सरकार में दलित और मुस्लिम अल्पसंख्यक दबा हुआ है आप उसी पे चुप्पी तोड़ दीजिए, जनता मान जाएगी। परसीमन से ये लेना देना है कि जहां जहां भारतीय जनता पार्टी अभी एमसीडी में बैठी है आपके पास, दिल्ली प्रदेश में एमसीडी में है, और वो उसने जो क्या कहते हैं परसीमन लेके आए हैं, वो दलित को, माइनॉरिटी को अलग अपने चुनावी, जैसे आपने देखा हो उत्तर प्रदेश के चुनाव में आपको डेमो दे, डेमो मिला था कि कई कई पूरे परिवार के पंद्रह पंद्रह सदस्यों के नाम काट दिए गए वोटर लिस्ट। बहुत जगह आपको देखने को मिला होगा, कहीं पंद्रह में से दो का नंबर आया है, कहीं किसी का आया ही नहीं, किसी को धक्के मार के निकाला जा रहा है पोलिंग बूथ से। तो वो आपको डेमो दिखाया गया था। और आने वाले वक्त में कई जगह, अभी चौबीस में वक्त है, चौबीस में अभी बहुत वक्त है, डेढ़ साल पूरा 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 डेढ़ दो साल पड़ा हुआ है, आपको ये देखने को मिलेगा जहां जहां भारतीय जनता पार्टी ये खेल करने वाली है ना, ये तो दिल्ली को इफेक्ट करने का पहला एक, एक टारगेट बनाया था जिसपे कांग्रेस ने और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष माननीय क्या कहते हैं हमारे अनिल चौधरी जी ने ये विरोध जता के और विरोध जता के, अब ये जब वो विरोध जताने गए तो एक चीज़ बताइए, कमिश्नर को, चुनाव आयोग के कमिश्नर को नहीं पता कि इस ड्राफ्ट में क्या आया है और इसके रूल रेगुलेशन क्या है। इसको क्या कहते हैं भारतीय जनता पार्टी ने अपने क्या कहते हैं विधानसभाओं में, अपने क्षेत्र में, अपने पूरे दिल्ली प्रदेश में उसे लागू करने की सोच रही थी। करवा लो जनसंख्या, जनसंख्या, जन, जनसंख्या, ना तो ये जनसंख्या गणना करवाते, ना ये क्या कहते हैं तेजस्वी यादव ने कहा तो था रोक, जनसंख्या नियंत्रण कानून पर रोक लगा दें। रोक लगाने से देखिए एक चीज बताऊं, कुदरत नहीं बदल जाएगी, जिसके मुकद्दर में जो लिखा है ना वो उसे मिलके रहेगा। मैं तो इस पर यकीन करता हूँ, मैं उस चीज़ पे यकीन करता हूँ कि बात है ना वो कि, कि तू थोड़ा सब्र तो ले। मोदी जी के लिए मैं राहुल जी की तरफ से कहना चाहता हूँ कि तू थोड़ा सब्र तो ले, इम्तिहान जारी है कि एक दिन वो भी आएगा, कि एक दिन वो भी आएगा कि तब वक्त खुद कहेगा कि राहुल चल तेरी बारी है। कि बहुत इन्होंने अत्याचार जनता पे कर लिया। और कहते हैं ना अभी क्या कहते हैं एक प्रधानमंत्री जी का क्या कहते हैं इस्तीफा हुआ है, ब्रिटेन की प्रधानमंत्री जी ने अपने खुद से इस्तीफा दे दिया महंगाई को लेके, जनता के जनता से जो वादे किए थे उनकी एक बात आप देखिएगा कि जनता से वादे पूरे ना करने के तहत एक प्रधानमंत्री इस्तीफा दे देता है और हमारा प्रधानमंत्री हर एक नए वादे के साथ नए नए चेहरे के साथ आता है। हमारा प्रधानमंत्री हर बार एक नया एजेंडा, नया जुमला, नया वादा लेकर सत्ता में आता है। बताइए पंद्रह लाख आपके अकाउंट में आ गए? भाई साहब भुखमरी में भी एक सौ सात पे हैं, भूलना नहीं, भुखमरी में भी एक सौ सात पे हैं।
क्यों?
डॉलर मजबूत हो रहा है।
डॉलर मजबूत नहीं हो रहा है।
हम्म।
डॉलर है?
प्रति व्यक्ति आय डबल हो गई है पता है
प्याज प्याज भी पचास की दो किलो बिक रही है। प्याज के भाव उनको नहीं पता।
आय
अरे रे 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 ना ना ना। उनसे बात, अभी वीडियो वायरल हुआ है ना, उनसे एक सवाल भी कर लीजिए ना कि वो सब्जी लेने के लिए कितने लोगों को लेके जाते हैं और कितनी किलो सब्जी लाते हैं वो। ये भारतीय जनता पार्टी की जो प्रचार की और प्रसार की नीति है ना कि करना कम और दिखाना ज़्यादा, तो उसी पर वो क्या कहते हैं, दो बार जीत चुके हैं और दो बार सत्ता में आ चुके हैं। जनता समझ रही है, जनता का माइंड डाइवर्ट हो रहा है भारत जोड़ो यात्रा की तरफ, और आपको देखने को मिल रहा है भारत जोड़ो यात्रा कामयाब होगी, कांग्रेस कामयाब होगी, राहुल गांधी जी कामयाब होंगे और 24 में सत्ता में कांग्रेस ही काबिज होगी। पंडित जी मुसलमान है क्या? अभी आप आपसे पहले उन्होंने नहीं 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 मैं क्या कह रहा हूँ पंडित जी मेरे जैसे, मैं ये नहीं कह रहा कि मुसलमान इस सरकार की नीतियों का जो नीतियों को जो गलत समझता है वो इस देश में रहने वाला नागरिक उनका विरोध करता है।
आप ज़्यादा क्या कर दे रहे हैं बीजेपी पर?
हम्म।
ठीक है, मैं क्या कह रहा हूँ, अभी जो गौतम एक मंत्री जी जिनका इस्तीफा लिया गया अंबेडकर की 22 प्रतिज्ञाओं पर है, वो तो मुसलमान नहीं है, वो तो मुसलमान नहीं है।
हम्म हम्म।
मुझे ये बता दीजिए, उन्होंने भी तो विरोध किया है, उनके साथ में कितने संगठन साथ में, कितने लोग उनके साथ में खड़े हुए हैं कि नहीं?
केजरीवाल कहाँ साथ
इस पे सवाल किया है ना, इस पे तथ्य क्लियर करें।
केजरीवाल का विरोध क्यों कर रहे हैं?
त, नहीं मेरी बात सुनिए ना, मेरी बात सुनिए, भाजपा इस पे पहले तो तथ्य क्लियर करें कि वो अंबेडकर साहब को नहीं मानते, ठीक है, तब उनका विरोध करें, वो उन 22 प्रतिज्ञाओं को विरोध करें, ठीक है।
हम्म।
और रही क्या कहते हैं केजरीवाल की बात, कि केजरीवाल क्यों आ रहे हैं, कि केजरीवाल नहीं, केजरीवाल के ही तो क्या कहते हैं वो मंत्री पद पे थे, तो उनको तो विरोध करना था कि कहीं से आज केजरीवाल हर अपने मुद्दे से ऐसा पल्लू छिटक लेते हैं कि पुलिस उनके हाथ में नहीं होती है। दिल्ली दंगे होते हैं, पुलिस उनके हाथ में नहीं होती, मरकज का होता है वो खुद एफआईआर कराते हैं, ठीक है। जेएनयू में हमले होते हैं, बच्चे पीटे जाते हैं, सर फट जाते हैं, उनके हाथ में कुछ नहीं होता है।
एलजीबी।
एलजीबी, ठीक है, सब सब काम होते हैं उनके पास में, पर उनके पास में पुलिस नहीं होती है।
हम्म।
उनके पास दबी कुचली पीड़ित जनता के लिए बोलने के लिए, चुप्पी तोड़ने के लिए जवाब नहीं होते हैं। अरे हम कह रहे हैं कम से कम, मैंने कहा ना कि जनता के लिए arvindkejriwal पीड़ित, दलित, माइनॉरिटी, बहुसंख्यक के लिए चुप्पी तोड़ दें, जनता उतने में ही उनको मान जाएगी कि हाँ एक और पार्टी है और एक विपक्ष है, एक विपक्ष में केजरीवाल और हैं जो एक दबी कुचली क्या कहते हैं जनता के लिए, देश के लिए रोजगार पे, शिक्षा पे बात करते हैं। ये सब, सब क्या कहते हैं मुद्दे हैं और सब मॉडल हैं। आज जाके आप क्या कहते हैं कि दिल्ली के सारे स्कूल देख लीजिए उठा के, सिर्फ पूरी पूरी दिल्ली के 5 स्कूल आपको गिनती के बताए जाएंगे कि जिनमें ईंट लगाई गई है, नहीं तो पेंट से सजाया गया है, ईंट लगाई गई है और सिर्फ सिर्फ पेंट से सजाया गया उनको। सारे जो आज, आज ये बताइए, पुरानी दिल्ली, पुरानी दिल्ली से लेकर और आप ले जाइए लोनी तक, पूरे लोनी के अंदर पू कौन सी दिल्ली की जगह है जो खुद ही नहीं पड़ी?
कौन सी दिल्ली की जगह जो खुद ही नहीं पड़ी है?
काम हो रहा है ना।
काम हो रहा, कब होगा? ये काम कर क्रेडिट लेते हैं मोदी जी और केजरीवाल जी, ये सिर्फ क्रेडिट लेते हैं।
अच्छा ये बत, ये बताइए भाई।
शीला दीक्षित जो सारे प्रोजेक्ट है ना दिल्ली के, दिल्ली को संवारने वाली शीला दीक्षित थी, सारे प्रोजेक्टों को पास कराने वाली शीला दीक्षित थी। सिर्फ मैं कह तो रहा हूँ, उत्तर प्रदेश हो, गुजरात हो, पंजाब हो, दिल्ली हो, कहीं भी हो, इनकी सरकार BJP और aamadmiparty की सरकार जहां भी है ना, सिर्फ इन्होंने क्रेडिट लेने का काम किया है।
अच्छा सुनिए।
अब आपको बात बता देते हैं, दिल्ली दंगे से दिल्ली प्रदेश का सबसे पहले इनकी सरकार कहाँ थी?
हाँ। हाँ।
दिल्ली प्रदेश में। दिल्ली प्रदेश के मुसलमानों को इन्होंने भ्रमित करके प्रदेश हासिल कर लिया, उसी मॉडल को ले जाके इन्होंने प-, पंजाब में प्रेजेंट किया। ठीक है, दिल्ली सबसे पहले बदलना किसको है? जब मेरे घर में आग लगी है तो सबसे पहले उठना मुझे है। दिल्ली प्रदेश के मुसलमानों को, दलितों को, जिन्हों को इन्होंने भ्रमित करके दिल्ली हासिल किया था, आज उन दलितों को, उन बहुसंख्यकों को, उन माइनॉरिटी को, ईसाई, हिंदू, मुस्लिम को, सबको समझ में आ रहा है कि केजरीवाल का एजेंडा क्या है। क्योंकि दिल्ली दंगों के वक्त में आप, आप बात करते हैं बिल्किस की, मेरी बहन, ठीक है, उसकी बात करते हैं आप, आ, खुद की पार्टी के ताहिर हुसैन के लिए बोल जाएंगे। अभी अमानतुल्लाह खान जी गिरफ्तार हुए थे, उनके लिए बोल जाएं। मैं तो कह रहा हूं ना, इनकी पार्टी के मुसलमानों के लिए ये चुप्पी तोड़ दें अपनी, मौन रहना है, ये मौन ही रहेंगे। क्योंकि अभी जो इंटरेक्शन चल रहा है ना, मैं बता तो रहा हूं कि गुजरात के चक्कर में इनके हाथों से दिल्ली जा रहा है, और आके नहीं है तो सर्वे करा ले आज ही, दिल्ली जा चुका है इनके हाथ से। और रहा मुसलमान ही नहीं, यहाँ का दलित, यहाँ का बहुसंख्यक साथ नहीं देगा केजरीवाल जी। कर लिया जो ये, अ, दो बार रिपीट हो गए ना, दो बार रिपीट हो गए ना, अब नहीं होंगे। शिक्षा मॉडल बोलता है, आपने देखा होगा कि गुजरात के अंदर manishsisodia रैली कर रहे हैं। रैली में इनसे एक पत्रकार ने एक सवाल किया था, इनकी गाड़ी में, उन फूल से सजी हुई गाड़ी में एक सवाल करते हैं कि, अ, जनता सवाल कर रही है कि, कि manishsisodia, अ, बिल्किस बानो पर क्यों नहीं बोलते। यही सवाल था शायद उसी बाइट में, इतना सा सुना मैंने, ठीक है, कि वो कहते हैं कि हम बात तो कर रहे हैं, जनता के मुद्दों की बात कर रहे हैं, शिक्षा की बात कर रहे हैं। आज हम क्या कहते हैं, अ, बे-, उस पे, अ, अस्पताल पे, स्वास्थ्य पे बात कर रहे हैं, पानी पे बात कर रहे हैं, बिजली पे बात कर रहे हैं।
अस्पताल, पानी, बिजली।
अरे हिंदू मुस्लिम की बात करते हैं, बा-, हिंदू मुस्लिम की छोड़ो, वो तो क्या कहते हैं अपने पार्टी की बात नहीं करते, अपने पार्टी के नेताओं की बात नहीं करते, सिर्फ बात करते हैं वो सत्येंद्र जैन की। सत्येंद्र जैन उनको क्वा-, अब, अब नजर नहीं आते, सत्येंद्र जैन अब कोई वाइट नहीं आती उनकी, अब कोई इंटरव्यू नहीं आता सत्येंद्र जैन के पक्ष में उनका, ये आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि वो माइनॉरिटी, जैन माइनॉरिटी में आते हैं, आपको बता दूं, ठीक है। अमानतुल्लाह खान के लिए उनका एक भी वाइट नहीं आया। हाँ ये जरूर आया, जब वो रिहाई हो गए ना तो Twiter पे एक क्या कहते हैं ट्वीट डाल के उनको शुभकामना दे दी उन्होंने, एक वाइट नहीं आई उनकी, एक बयान नहीं आया।
क्या तो अच्छा।
हाँ वही तो मैं कह रहा था कि वो तो खुद मोहर लगा रहे हैं, वो तो खुद मोहर लगा रहे हैं कि मैं तो खा-, खानदानी क्या कहते हैं, मेरे तो पै-, पैदाइशी क्या कहते हैं, हम तो BJP वाले हैं, संघ वाले हैं। तो एक जनता खुद तय करे। कहा है, साफ साफ कहा है, मैं दिखा दूं, वीडियो मेरे पास है। BJP वाला, संघ वाला, दोनों शब्द कहे हैं उन्होंने। आहा, आ, मैं कह देता हूँ कि <laughs> अब प्यार की नज़र है ना टूट चुकी है। जो सवाल हो गया ना बिल्किस बानू पे क्यों नहीं पूछते, तो वो जो क्या कहते हैं स्टार्टिंग का प्रचार था ना, वो जरूर मुसलमानों ने सुना है। मैं कहता हूँ कि एक, एक भी रैली आज हुई हो, कल हुई हो या आने वाले कल में होने वाली हो, एक का भी सर्वे निकाल लीजिए कितनी क्या कहते हैं दलित और माइनॉरिटी उसमें भाग लिया है। माइनॉरिटी जा रही है बस कांग्रेस के साथ, ठोक बजा के।
कांग्रेस के साथ। नहीं कांग्रेस ने क्या करा?
तो कांग्रेस
बहुसंख्यक कांग्रेस के साथ जा रहा है,
तो कांग्रेस
congress
rahulgandhi के साथ जा रहा है, भारत जोड़ो यात्रा के साथ।
कांग्रेस कितने मुद्दे उठाती है मुसलमानों के?
कांग्रेस ने क्या करा?
किस वक्त नहीं उठाए, किस वक्त नहीं उठाए?
ये बताइए। ऐसे पचास से ज़्यादा
कांग्रेस सिर्फ मुसलमानों के ही नहीं, कांग्रेस किसानों के मुद्दे उठाती है। कांग्रेस क्या कहते हैं उन छात्रों के मुद्दे उठाती है जिनको रोजगार नहीं मिलता। कांग्रेस महंगाई पे उठाती है। कांग्रेस किस किस वक्त कांग्रेस ने अग्निवीर पे मुद्दे, हर मुद्दे पे देश की जनता के जो हित में मुद्दे नहीं है।
बस Twiter पे मुद्दे उठाती है, सामने नहीं आती है।
महंगाई पे हल्ला बोल किसने करा था?
हम्म।
महंगाई पे हल्ला बोल किसने करा था? कांग्रेस ने। एक भी विपक्ष, एक भी विपक्ष अगर कांग्रेस के साथ आके हल्ला बोल कर लेता ना, तो शायद इनको क्या कहते हैं सिलेंडर के दाम 1100 से लेके 1000 रुपए तो लाते। अगर एक भी विपक्ष खड़ा होके कांग्रेस के साथ में हल्ला बोल करता, और उस हल्ला बोल का ही ये पूरा प्रपोजल था जो इनको झटके लगे। गुजरात के मुसलमानों से एक ही गुजारिश करना चाहूँगा मैं अपनी तरफ से कि मेरे भाइयों भटक लिए 14 से लेकर और आने वाली 24 तक, ये पूरे 10 साल हम लोग भटक लिए हैं। अब अपने आप, अपने ईमान में, अपने गिरेबान में झांक के देखो कि हमें किसके साथ जाना चाहिए, किसके साथ जाना चाहिए। मैं बताऊं, देखिए मेरी बात, मैं कांग्रेस सपोर्टर हूं, वो मेरा वैचारिक अपना पर्सनल है। आप केजरीवाल के हो या किसी वाल के हो, किसी के भी हो, वो आपका वैचारिक है। मैं तो ये कहना चाहूंगा जिसको सही समझे जनता इस वक्त में, इस वक्त में जो मुद्दों को लेके चल रहा हो, जनता को एक साथ ले। सबसे बड़ी बात तो एक चीज बता दूं कि एक बात है कि जिस देश में नफरत होगी वहां कभी रोजगार नहीं होगा, वहां कभी क्या कहते हैं खुशहाली नहीं होगी, अमन चैन शांति नहीं होगी। क्योंकि रोजगार का आप एक बात बताऊं, अभी प्रवेश वर्मा जी ने और नंद किशोर गुर्जर जी ने, दोनों ने, एक भाजपा का सांसद है, एक भाजपा का विधायक है, ठीक है, दोनों ने क्या कहते हैं बाइकआउट का काम किया, ठीक है। और हमने खुद उस बाइकआउट को धरातल पे जाके जमीनी तौर पर अपने हिंदू बहुसंख्यक दलित भाइयों से बात करी कि क्या आप मेरे साथ रोजगार नहीं करना चाहते। मैंने अपने ऊपर बात करी, मैं किसी जनता की और की बात लेके नहीं चलता इस बात में, क्योंकि मैं भी मुसलमान हूँ। अगर बाइकआउट होगा तो सारे समाज के साथ मेरा भी होगा। तो मैंने खुद अपने ऊपर बात करी कि मेरे साथ रोजगार नहीं करना चाहते। वो साफ कहते हैं कि इस देश में जो है ना, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एक साथ रहते हैं और एक साथ जो शुरुआत से इस देश की जब रचना रची गई है तब से क्या कहते हैं लेन देन का मामला शुरू से रहा है, ठीक है, बेरोज रोजगार में लेन देन का मामला तब से रहा है।
चलिए धन्यवाद।